आज हम बना रहे हैं मठरी इसके लिए मैंने लिया हुआ है एक कप मैदा, आदा कप घी, एक चमचा ज्वाइन, नमक श्वादा नुसाय, आदा कप पानी, फ्राइ करने के लिए ओल, इसे अब बनाना सुरू करते हैं अंच्वाइन में ला लेंगे, खी डाल लेंगे, नमक श्वादा नुसाय, हमारा डो तैयार है, अब हम इस डो से छोटे-छोटे लम्स बना लेंगे अब हम इसकी मठ्री बनाते है, मठ्री बनाने के लिए हमें इस तरीके से मेलना है ध्यान रखिए, यह ना ज्यादा पतला हो ना ज्यादा मोटा इस तरीके से यह बन जाएगा और इससे दोनों तरब से चाकू की सहता से ऐसे कट लगा लेंगे ताकि जब हम इसे तेल पर डाले तो यह फूलेना इससे तरीके सरम अपने बाक्यमाट्रियां भी त्यार कर लेते हैं हमारे सारी मठ्रियां तयार है, चलिए अब इसे फ्राइब करता है अब हम इसे एक एक करके तेल पर डालते हैं जाम रहे हैं आपका तेल मीडियम गरम हो सारी मठ्रियां को ऐसे फ्लिप करते हुए फ्राइ कर देंगे देखिए हमारे सारी मठ्रियां राइट कोल्डन प्रॉम हो चुकी हैं अब हम इसे फ्लेट पे निकाल दगते हैं अब हमारे मठ्री तयार है आप इसे सब पर सकते हैं चाय के साथ अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें झाल